वेलकम फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल Indian Kanoon in Hindi में। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि दूसरी शादी पर पति के पक्ष में आया नया जजमेंट। कानून आप सभी जानते हैं कि जब तक आपका पहली शादी से divorce नहीं हो जाता तब तक आप दूसरी marriage नहीं कर सकते, और अगर करते हैं तो दूसरा पार्टनर आपके ऊपर Bigamy का मुकदमा भी लगा सकता है। ये भी एक ऐसा ही मामला है जहां पर एक पार्टनर ने अपने दूसरे पार्टनर पर Bigamy का मुकदमा लगा दिया, लेकिन कोर्ट ने सारे तथ्यों को देखने के बाद Bigamy का मुकदमा खारिज कर दिया और उसकी Second Marriage को वैलिड माना। इस केस में पत्नी ने अपने पति पर क्लेम किया कि उसने दूसरी शादी कर ली है, जबकि उनके divorce की अपील अभी कोर्ट में पेंडिंग है। ये कहते हुए पत्नी ने मुकदमा दर्ज करवाया IPC की Section 494, 114 और 34 में। अब पति इस मुकदमे को क्वैश करवाने के लिए 482 में हाई कोर्ट गया। पूरे मामले को देखा गया और फैमिली कोर्ट ने जो divorce की डिक्री थी वो भी ग्रांट कर दी। अपील अभी पेंडिंग थी, फिर भी पति ने Second Marriage कर ली थी। कोर्ट ने पूरे मामले को देखा तो कहा कि पति ने जो Second Marriage की है वो ऐसा कर सकता है। पत्नी ने जो Bigamy का केस डाला था वो पूरी तरह से खारिज कर दिया गया। इस जजमेंट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहां पर जाकर आप इसे डाउनलोड करके पढ़ भी सकते हैं। तो आई होप दोस्तों इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। तो ऐसे ही कानून से संबंधित जानकारियां पाने के लिए आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो में लास्ट तक जुड़े रहने के लिए आप सभी लोगों का धन्यवाद।